आज हम आपको बताने वाले हैं किचन के एक ऐसे इंग्रियर्डियंट के बारे में जो शायद आपने कम ही सुना होगा या नहीं सुना होगा वो है ये गुड़ अक्सर बहुत कम समय के लिए आता है और गुड़ ले भी आते हैं तो वो अक्सर खराब हो जाता है लेकिन ये हम हमारे पास गुड़ है ये हमारा एक साल से हमारे पास रखा हुआ है आप देख सकते हैं खूब हूँ बिल्कुल एक साही ये गुड़ है तो गुड़ की कही चीज़े बनती हैं जो के हमने अभी अपने चैनल पर नहीं बनाई हैं नहीं डाली हैं गुड़ की रोटी बनती ह किने चावल बनते हैं जो बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगते हैं घुण की चाई भी बनती है गुड़ आप दूद में डाल कर पी सकते हैं यह बहुत ही ँख सेहत के लिए अच्छा भी होता है तो इसको रखना बड़ा टेडी होता है यह बाहर छोड़ तो इसका कलर डार्क हो जाता है तो इसको इस्टोर कीजिए हमारे तरीके से इस्टोर कीजिए और पूरे साल भर इसका फायदा उठाईए तो आप देखें वैसे तो खेर आप यू करके इसको तेली में बांद के कस्प के बिल्कुल एर टाइट होनी चाहिए हावा नहीं जान हैं बहुत जादा दिन के लिए श्टोर कर रहे हैं तो वरना तो खेर आप इसको यूँ भी रख देंगे यह देखें इस तरीके से हम अपने हर पीस को अच्छे से यू कवर करेंगे और कवर करने के बाद यह हमारे पास एक एयर टाइट पॉलो थीन है हम इसको इसके अंद इसमें से निकाल देंगे फिर इसको बंद करेंगे इस तरीके से आप किसी भी चीज के अंदर रख सकते हैं कैई चीजों के साथ भी रख सकते हैं यह देखें हम इस डब्बे में इसको छोड़ देते हैं और इसी के साथ साथ हम कैई चीजे श्टोर भी कर सकते हैं आप चाह तरीके से कीजिए गुड़ को श्टोर साल भर के लिए हमारे तरीके से कहीं से जियादे भी आ गया है तो इस तरीके से आप आसानी रख सकते हैं कोई भी किचन से जुड़ी हुई टिप्स या टिक्स हम बिना अपने उपर आजमाए हुए या हम जो फोलो नहीं करते हैं हुए ही सर्दियो में डिशिस देते जाएंगे ऐ अ